नमस्कार, आज मैं एक चने के फील्ड में हूँ और मैं मॉर्निंग वॉक पे आया था साइकिलिंग करने। तो हमारे साथी किसान हैं ये मनोज जी, इनके फील्ड पे मैं आया हूँ और इनकी ये कंप्लेन थी कि हमारे खेत में अभी चना उग रहा है और उसको कोई इंसेक्ट काट रहा है। जैसा आप यहाँ देख रहे होंगे कुछ प्लांट्स के अंदर ये काटे हुए प्लांट है ऊपर से, और चूँकि इस फील्ड में प्लांट पॉपुलेशन चने की थोड़ी कमी लग रही है, अभी जर्मिनेट ही कर रहा है, इमर्ज हो रहा है, इसलिए प्लांट पॉपुलेशन कम लग रही है। तो मेरे को अंदेशा ये था कि कहीं इसमें कटवर्म नहीं हो। चने का एक बहुत ही सीरियस पेस्ट है कटवर्म, इन जनरल नहीं आता है, लेकिन जहाँ आता है बड़ा वहाँ सीवियर लॉसेस करता है। तो हमने इस फील्ड में देखा है ठीक से, तो इसमें कटवर्म तो हमें नहीं मिला, लेकिन कुछ होपर्स मिले हैं, जिसको आप फुदका बोलते हो अपनी लोकल लैंग्वेज में, होपर्स मिले हैं। तो होपर्स भी इसको काट सकते हैं। तो अभी तो बहुत ज़्यादा डैमेज नहीं है, जैसे कुछ कुछ प्लांट यहाँ कटे हुए हैं, कुछ प्लांट यहाँ कटे हुए हैं। तो ये ज़्यादातर जो बंड्स हैं उनके पास में या रास्ते हैं उनके पास में, जहाँ थोड़ा घास फूस है उस एरिया में, उसके आसपास, या जहाँ बंड्स है वहाँ ऊपर को छुपने के लिए ढेले खूब सारे मिल रहे हैं, वैसी जगह ये डैमेज ज़्यादा है। तो अभी तो हम यही रिकमेंड कर रहे हैं कि इसमें कुछ भी स्प्रे नहीं करें, क्योंकि प्लांट इतना छोटा उस पर जाएगा नहीं, होपर्स भी छुप जाते हैं तो उन पर भी स्प्रे का उतना ज़्यादा असर होगा नहीं। तो अभी तो इनको कुछ भी स्प्रे नहीं करना चाहिए। मेरे को कटवर्म का अंदेशा था, कटवर्म चने का बहुत ही सीरियस पेस्ट होता है और यदि कटवर्म आपके खेत में है तो वो आपके खेत को बिल्कुल खाली कर सकता है और दोबारा भी आपको बुआई करनी पड़ सकती है कटवर्म के केस में। तो अभी के लिए हम इस, इनको कुछ भी स्प्रे करने के लिए नहीं रिकमेंड कर रहे हैं, क्योंकि आप हमेशा कुछ स्प्रे करने के लिए रिकमेंड करो यही सॉल्यूशन नहीं है। कई बार आप प्रॉब्लम यदि सीवियर नहीं है उसमें आप कुछ ना स्प्रे करने के लिए रिकमेंड करो, ये भी आ, एक आपकी एडवाइस बेटर बेहतर एडवाइस हो सकती है, क्योंकि उससे फार्मर का पैसा बचता है, टाइम बचता है। और स्प्रे के लिए अभी इसलिए मैं एडवाइस नहीं कर रहा क्योंकि इसमें इतना बहुत सीवियर डैमेज है नहीं और कटवर्म है नहीं, होपर कितना काट देगा, और होपर काट भी देगा तो चना वापस फुटान कर लेगा। कटवर्म होता है तो कटवर्म रीशोइंग करवा सकता है। कटवर्म के जैसे फोटोग्राफ आपकी स्क्रीन पे आ रहे होंगे, ये चने में चना जब से उगता है उससे लेके जब तक बड़ा होता है तब तक लॉसेस करता रहता है। और कटवर्म क्या करेगा, चने का जो ज़मीन के पास से उसको काट देगा रात के टाइम में, और उसको वापस, उसका पिक्यूलियर सिम्टम कटवर्म का ये होता है, उसको काट के ज़मीन के अंदर ले जाने की वो कोशिश करता है ताकि वो आराम से उसको खा पाए। वो नॉक्टर्नल नेचर का होता है कटवर्म की, और उसकी लट टाइप की होती है। तो यदि कटवर्म होता है तो उस केस में हम उसमें क्लोरोपायरिफॉस उसके लिए रिकमेंड है, और कटवर्म के लिए तो क्लोरोपायरिफॉस की आई थिंक डोज भी बहुत ज़्यादा है, ढाई लीटर पर हेक्टेयर के आसपास है। और कुछ डस्टिंग के लिए भी कुछ इंसेक्टिसाइड्स हैं। यदि इसमें भी हॉपर्स का डैमेज ज़्यादा बढ़ता है तो हम क्लोरोपायरिफॉस या प्रोफेनोफॉस का स्प्रे करेंगे। नमस्कार, जय हिंद।